नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस नेशन का डिजिटल प्लाटफरम में आपके सतंग के था प्रकुसल में निस के हैरत अंगेज काउंटर अटाइक से उबरते विया अफ्रीकी गेंदबाजो ने टीम को 102 रनों से जीत दिलाई तो टीम इंडिया को काफ़ी शानदार प्रशुद करना होगा और बड़ी अंतर से मैच जीतना होगा तो चलिए जानते हैं कि चार मुकाबले के बाद पॉइंट स्टेबल का क्या है हाल साथ अफ्रिका और स्रिलंका के बीच खेले गए दिल्ली के मैदान पर मुकाबले में साथ अफ्रिका के टीम ने 102 रनों से बड़ी जीत हासल किया और पॉइंट स्टेबल पर दो अंक बटोर लिया है आपको बताते कि एक बड़ी जीत के बाद अब पॉइंट स्टेबल पर साथ अफ्रिका दूसरे स्थान पर पहुँच गई है वहीं करारी हार के बाद श्रिलंका की टीम पॉइंट स्टेबल पर नौवे स्थान पर है जबकि बात करें साल 2015 वर्ल काप और 2019 वर्ल काप के फाइनल मुकाबले में जोगे बनाने वाली न्यूजिलैंड टीम की तो साल भी अपने पहले मुकाबले में शानदार प्रदरशन किया है और इंग्लैंड जो ऐसे चैंपियन टीम को 9 विकेट से हरा कर एक असान जीत हासल की है इंग्लैंड को हरा कर न्यूजिलैंड की टीम पॉइंट स्टेबल पर पहले स्थान पर है और टीम का निट रन रेट जो है वो दो प्लस रहा है जिसमें टीम को आगे ग्रूप के मैच्शों में काफी फायदा मिलने वाला है शुलंगा के खिलाब एक से दो रनों से बहतरीन जीत के बादा फ्रीकी टीम का ड्रन रेट काफी अच्छा हो गया है जिसके चलते है टीम इंडिया को परिशानियों का सबक करना पड़ सकता है आपको बदाते हैं कि निउजिलांड और पाकस्तान टीम का भी निट रन रेट अच्छा है जिसके चलते हैं टीम इंडिया को सेमी फाइनल में जगह बनानी है तो अपने सभी मुखाबले में एक बड़ी जीत हासिल करनी होगी और सभी टीमों को हराना होगा तो उस वीडियो को लेकर क्या है आपकी राए कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं वीडियो पसंद आया होग तो लाइक श्रेइर करना ना भूलें अगर आप इए वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सबस्क्राइब करने साथी साथ फेस्बूक या फे इंस्टेग्राम पर ये वीटियो देख रहे हैं तो चैनल को फॉलोज जरूर कर ले ताकि एक भी खबर मिस्ता होने पाए